हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ONGC यानी कि oil and natural gas corporation और Infosys Ltd के साथ में कुछ ऐसे शेयर्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे स्टॉक बोनस, स्टॉक स्प्लिट और डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मनाली पेट्रोकेमिकल्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पाँच परसेंट से ज्यादा करेक्ट होता नजर आया और करेक्ट क्यों ना हो, ऑल ओवर मार्केट्स कल के ट्रेडिंग सेशन पे हमें बुरी तरीके से करेक्ट होती देखने को मिली। 90.43 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मनाली पेट्रोकेमिकल्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.75 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 75 पैसे यानी कि 75 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू को अगर आप करंट शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करते हैं, एक एवरेज, एक फेयर डिविडेंड अनाउंसमेंट हमें देखने को मिलता है। इसको देने की एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। जब भी अनाउंसमेंट आएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है वेब सॉल्यूशंस लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 10% से ज्यादा करेक्ट होता नजर आया और 42.46 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो वेब सॉल्यूशंस ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 0.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 50 पैसे यानी कि 50 पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डेफिनेटली ये डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है, बट इसको देने की भी एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट जो है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है यमुना सिंडिकेट लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 5% के लोअर सर्किट पे लॉक था और 53,105 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो यमुना सिंडिकेट ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 400 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 400 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। देखिए डिविडेंड वैल्यू आपको सुनने में तो अच्छा लग रहा होगा, शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे तो आपको पता लगेगा बिलो एवरेज डिविडेंड है, डिविडेंड वैल्यू अच्छा नहीं है। ऊपर से अगर आप कंपनी को भी देखेंगे इतनी ज्यादा स्ट्रांग कंपनी नहीं है, कहीं ना कहीं जाकर के थोड़ी बहुत रिस्की इन्वेस्टमेंट आपकी बन सकती है। बाकी डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो यहाँ पे भी अभी अपकमिंग में है। आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है मोनार्क नेटवर्क कैपिटल लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है अगेन लगभग 5% की करेक्शन हमें दिखाता देखने को मिला लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे और 683 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ।
अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो मोनार्क नेटवर्क कैपिटल ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। अभी सेकेंड ऑफ अगस्त को ही कंपनी ने डिविडेंड दिया है, उसके बाद में अब ये बोनस अनाउंसमेंट है जो कि अपकमिंग है, एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अनाउंस नहीं करी गई है। बाकी साथ ही साथ में कंपनी जो है एक मैसिव फंड रेजिंग भी करने जा रही है 300 करोड़ रुपीस की, जो कि कहीं ना कहीं ऑल ओवर एक काफी अच्छी हाइप कंपनी के शेयर पे बनाता देखने को मिलेगा। बट क्योंकि ऑल ओवर मार्केट्स अभी काफ़ी हेवीली करेक्शन के मूड में है तो कहीं ना कहीं ये कंपनी का शेयर भी उसी चक्कर में इंपैक्ट हुआ है। बट जैसे जैसे मार्केट्स रिकवर करते हैं वापस से कंपनी का शेयर भी आपको एक शानदार रिकवरी दिखा सकता है। तो ज़रूर से कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है VST Industries Limited। ये कंपनी का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग साढ़े तीन परसेंट का करेक्शन करता नजर आया, जो कि डेफिनेटली अगेन एक अच्छा खासा करेक्शन है। और four thousand one hundred and thirty six rupees के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो VST Industries ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है टेन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको 10 शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो 11 शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आपको आपके हर एक शेयर पे 10 नए शेयर्स एज अ बोनस दे दिए जाएंगे। और अब तो फाइनली कंपनी ने बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट भी अनाउंस कर दी है, जो कि थर्टीएथ ऑफ अगस्त यानी कि 30 अगस्त की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ONGC यानी कि oil and natural gas corporation. ONGC का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे 6 से लेके साढ़े छह परसेंट तक करेक्ट होता नजर आया, जो कि अगेन एक काफी बड़ी गिरावट है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था थ्री हंड्रेड एंड नाइन रुपीस का था। अब फाइनली ONGC के क्वार्टर वन रिजल्ट्स आ चुके हैं, ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, ऊपर ऊपर से बता देता हूं। साथ ही साथ में यहाँ पे टारगेट्स भी आ चुके हैं, क्या टारगेट्स ONGC के शेयर पे आपके रहेंगे। सबसे पहले अगर क्वार्टर वन के स्टैंड अलोन नेट प्रॉफिट की हम बात करें तो देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें 15% का एक फॉल देखने को मिला है कंपनी के स्टैंड अलोन नेट प्रॉफिट के ऊपर। यहाँ पे अगर आप देखेंगे लास्ट ईयर क्वार्टर वन के अंदर में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था 10,527 करोड़ रुपीस का था, जो कि अभी इस क्वार्टर वन के अंदर में कंपनी ने रिपोर्ट कराए 8,938 करोड़ रुपीस का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 15% का डाउनफॉल हमें कंपनी के नेट प्रॉफिट पे देखने को मिला है, जो कि डेफिनेटली काफी ज्यादा बेकार है। प्लस अगर आप ET Now का पोल भी देखेंगे तो ET Now और अन्यथा जो बाकी बड़े ब्रोकरेज फर्म्स हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गए, बिजनेस एनालिस्ट हो गए, ये सब एक्सपेक्ट कर रहे थे 9500 करोड़ रुपीस के आसपास में जो है कंपनी का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट होता देखने को मिलेगा और एस्टीमेट से भी नीचे कंपनी का यहाँ पे रिपोर्ट आया है। तो कहीं ना कहीं डेफिनेटली दोबारा से हमें ONGC के शेयर पे एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि क्वार्टर वन का नेट प्रॉफिट तो डेफिनेटली काफ़ी बुरी तरीके से हमें डाउन होता देखने को मिला है। अगर हम कंपनी के रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करें यानी कि सेल्स की बात करें तो आप देखेंगे कि लास्ट ईयर क्वार्टर वन के अंदर में कंपनी का जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस था 33,814 करोड़ रुपीस का था, जो कि अभी क्वार्टर वन के अंदर में 35,266 करोड़ रुपीस का रिपोर्ट करा गया है। तो रेवेन्यू के अंदर हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 4% का इंक्रीमेंट देखने को मिला है। तो ये एक अच्छी चीज़ हो जाती है कि कंपनी की जो मेन सेल्स है, मेन जो कंपनी का रेवेन्यू है, वो हमें नीचे आता देखने को नहीं मिला, जस्ट प्रॉफिट नीचे आया है, जो कि जाहिर सी बात है एक्सपेंसेस बढ़े इस वजह से आया है। आने वाले टाइम में कंपनी इसे ईजिली कंट्रोल कर लेगी। अब यहाँ पे ONGC के अगर टारगेट की बात करें तो सिटी, जो कि एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म और एक काफ़ी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, इन्होंने यहाँ पे ONGC के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट दिया है 370 रुपीज़ का दिया है। देखिए पहले 315 रुपये का टारगेट दिया गया था, अब 370 रुपीज़ का टारगेट इन्होंने सेट कर दिया है, अपने टारगेट को अपग्रेड कर दिया है और काफ़ी ज़्यादा ऊपर सेट कर दिया है। कहीं ना कहीं ये सिटी जो है ONGC के शेयर के ऊपर में 370 रुपये तक का एक मोमेंटम एक्सपेक्ट कर रहा है आने वाले कुछ हफ्तों कुछ महीनों के अंदर में। तो ज़रूर से अगर आप चाहें ONGC के शेयर पे नज़र बना सकते हैं, क्योंकि क्वार्टर टू के अंदर में डेफिनेटली कंपनी का जो प्रॉफिट है वापस से हमें इंक्रीज होता देखने को मिलेगा। इस बारी कंपनी की जो एक्सपेंसेस हैं वो ज़्यादा हुए, इस वजह से कंपनी का प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ, क्योंकि रेवेन्यू के अंदर में तो ग्रोथ हमें देखने को मिली है। तो कहीं ना कहीं चाहें तो ONGC के शेयर को आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं और डेफिनेटली कंपनी के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Infosys Ltd. इन्फोसिस का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग हमें 4% का करेक्शन करता नजर आया और 1751 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अब इन्फोसिस की तरफ से भी एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे नुवामा करके एक काफ़ी जाना माना फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है और इंडिया का सबसे बड़ा कैपिटल, सबसे ज़्यादा AUM यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट नुवामा के पास में ही मौजूद है। अब नुवामा ने जो है Infosys Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस यहाँ पे दिया गया है वो 2050 रुपीस का दिया है। तो लगभग 1750 रुपए से लेके 2050 रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे नुवामा एक्सपेक्ट करके चल रहा है Infosys Ltd के शेयर के ऊपर में।
अब देखा जाए इन्फोसिस फंडामेंटली फाइनेंशियली तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी है ही है, साथ ही साथ में भी करेक्शन के चलते आपको एक काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे भी कंपनी का शेयर मिल जाता है। डेफिनेटली यहाँ पे आपको एक्यूमुलेशन करना स्टार्ट करना चाहिए। प्लस आईटी सेक्टर से कंपनी बिलोंग करती है, आईटी सेक्टर की one of the top most companies में से एक है और नियर फ्यूचर के अंदर में जब दोबारा से आईटी सेक्टर का टाइम आएगा, आईटी सेक्टर बूम करेगा, तो डेफिनेटली इन्फोसिस भी आपको काफ़ी मैसिव रिटर्न्स देता देखने को मिलेगा। बाकी ये जो दो हज़ार पचास रुपये का टारगेट है, आपका जो मैक्स टू मैक्स टारगेट है मिड टर्म के हिसाब से रखिएगा, मिड टर्म के अंदर अंदर ये टारगेट आपको अचीव होता देखने को मिल जाएगा। तो ज़रूर से इन्फोसिस के शेयर पे भी आपकी नज़र बना के रखिएगा और आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी इन्फोसिस हो गया या ONGC हो गया, इन दोनों में से जिस भी कंपनी के शेयर को आपको परचेज करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेज कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं, यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, बिकॉज ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।